तो दोस्तों, भारतीय रेलवे के निजीकरण यानी Privatisation को लेकर हमेशा से ही सवाल उठते रहे हैं, क्योंकि railway privatisation हो जाएँगे और रेलवे में बहुत सारी सुख सुविधाएँ उपलब्ध कराई जाएँगी। लेकिन रेलवे के निजीकरण से सबसे बड़ा नुकसान यह है कि इसमें बड़ी संख्या में सरकारी नौकरियाँ खत्म हो जाएँगी, क्योंकि निजी प्लेयर्स कम से कम लोगों से ज्यादा से ज्यादा काम करवा के अधिकतम लाभ उत्पन्न करना चाहेंगे। लेकिन रेलवे इस सवाल पे अब क्लियर हो चुकी है। सरकार ने पहले भी कहा है और एक बार फिर से कहना चाहती है कि भारतीय रेल का निजीकरण नहीं होगा। ऐसे में रेलवे के निजीकरण को लेकर चल रही तमाम अटकलों पे विराम लग गया है। रेल मंत्री ने जवाब में कहा है कि भारतीय रेलवे आने वाले समय में और भी एडवांस हो जाएँगे। इसके लिए लगातार तेजी से परियोजनाएँ चल रही है। रेलवे की तरफ से गति शक्ति कार्गो टर्मिनल जीसीटी नीति के तहत अगले तीन वर्षों में जीसीटी विकसित करने का लक्ष्य रखा गया है, जबकि 22 जीसीटी पर पहले से ही काम चल रहा है। इसके अलावा अलग-अलग जगहों से रेलवे को 125 आवेदन प्राप्त हुए हैं। इनमें से उनासी को मंजूरी भी दे दी गई है। दरअसल रेलवे लगातार रेल पटरियों पर विकास करने और सिग्नल लाइन को डबल करने में लगी हुई है, ताकि ऐसे जगहों पर सफर करने वाले यात्रियों को बड़ी राहत मिल सके। साथ ही टर्मिनल को गैर रेलवे भूमि पर विकसित करने के लिए भी काम चल रहा है, जिसके लिए जीसीटी ऑपरेटरों को यह सही जगह चुनने की जिम्मेदारी दी गई है। रेल मंत्री के अनुसार टर्मिनल के निर्माण और संचालन के लिए जीसीटी ऑपरेटरों का चयन निविदा प्रक्रिया के जरिए किया जाएगा।